हेलो एवरीवन, तो देखो आज हम क्या करने वाले हैं, that is a very famous reaction जिसका नाम है Reimer Tiemann रिएक्शन। तो ये रिएक्शन एक ऐसा रिएक्शन है, आप एग्जाम में एक शॉर्ट शॉर्ट ले सकते हो कि एक क्वेश्चन जरूर इससे आएगा, या तो इसके पॉइंट से आ जाएगा, या तो इसके रिएक्शन से आ जाएगा, या तो इसके मैकेनिज्म से आ जाएगा, ठीक है। तो ये रिएक्शन वन है, टॉप टेन रिएक्शन करने वाले हैं। तो स्टार्ट करते हैं with the very first reaction. देखो इस रिएक्शन के अंदर होता क्या है, हम लोग लेते हैं फिनॉल, क्या लेते हैं फिनॉल, और इसको पास कर देते हैं C H C L three. ये C H C L three क्या आपको पता होगा, इसको हम लोग बोलते हैं क्लोरोफॉर्म, ठीक है। क्लोरोफॉर्म ले लिया और साथ में ले लेते हैं base, that is sodium hydroxide, आप चाहो तो पोटेशियम हाइड्रोक्साइड भी ले सकते हो। और सेकंड स्टेप में इसमें कर देंगे एसिडिफाई, ठीक है। इतना प्रोसेस आप जब कर दोगे, जो हम मैकेनिज्म में देखेंगे पूरा, तो यहाँ पे एक प्रोडक्ट बनता है that is, यहाँ तो OH ही रहेगा, और यहाँ पे एक ग्रुप आ जाता है that is aldehydic group आ जाता है, that is C double bond O H, ठीक है। और इस प्रोडक्ट का जो नाम होता है इसको हम लोग बोलते हैं सैलिसिल्डिहाइड। क्या बोलते हैं? सैलिसिल्डिहाइड बोलते हैं, ठीक है। तो सबसे पहला क्वेश्चन कि Reimer Tiemann रिएक्शन में क्या होता है, तो Reimer Tiemann रिएक्शन में फिनॉल किसमें कन्वर्ट हो जाता है भाई? Reimer Tiemann रिएक्शन में फिनॉल किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? सैलिसिल्डिहाइड में, ठीक है। अब यहाँ पे देखो क्या-क्या पॉइंट्स बनता है, पॉइंट्स बड़ा इंपॉर्टेंट है। सबसे पहला चीज, अब बोलोगे सर कि फिनॉल जो होता है वो मेरा डोनेटिंग ग्रुप होता है, और डोनेटिंग ग्रुप में आता कहाँ पे ग्रुप, इसको हम लोग बोलते हैं ऑर्थो, इसको बोलते हैं मेटा, और इसको क्या बोलते हैं पैरा पोजीशन। तो आने वाला ग्रुप आता तो है ऑर्थो पे और पैरा पे, पर मेजर कौन सा वाला होता था? पैरा वाला होता था। पर यहाँ पे ऐसा क्यों हुआ कि जो मेरा आने वाला ग्रुप है वो ऑर्थो में आया और वो मेरा मेजर बना? देखो यहाँ पे क्या बोलने वाला हूं, ऑर्थो वाला मेजर क्यों हुआ, वाई ऑर्थो वाला मेजर हुआ? क्योंकि O और H के बीच में, ध्यान से देखो, O और H के बीच में यहाँ पे क्या होता है, बॉन्डिंग होता है। और इस बॉन्डिंग को क्या बोलते हैं, इस बॉन्डिंग को क्या बोलते हैं जल्दी से बता दो। इस बॉन्डिंग को बोला जाता है एच बॉन्डिंग। क्या बोला जाता है? H bonding. जब भी हाइड्रोजन के सामने फ्लोरीन रहेगा, ऑक्सीजन रहेगा, नाइट्रोजन रहेगा, तो ये बॉन्ड बनाएगा और इसी बॉन्ड को बोलते हैं एच बॉन्डिंग। और एच बॉन्डिंग से कंपाउंड बहुत ज्यादा स्टेबल हो जाता है, इसी वजह से ऑर्थो वाला प्रोडक्ट यहाँ पे क्या हुआ, मेजर, ठीक है। अगला चीज, ये जो ग्रुप आया ना C double bond O H, इसको हम लोग बोलते हैं फॉर्माइल ग्रुप। क्या बोलते हैं? Formyl group. और कहां पे आया? ऑर्थो पोजीशन पे। इसीलिए स्टेटमेंट सुनना, it is ortho, it is ortho formylation. कौन सा ग्रुप आया? फॉर्माइल। तो क्या बोलेंगे? It is ortho formylation of phenol. Phenol में क्या हुआ? फॉर्माइलेशन हुआ, ठीक है क्या। अगला चीज, पहला क्या बताया, क्या बनता है? सैलिसिल्डिहाइड। दूसरा कहां बनता है? ऑर्थो पे, why? Because of H bonding. तीसरा इसको हम लोग क्या बोलते हैं? ऑर्थो फॉर्माइलेशन ऑफ फिनॉल, ठीक है। अगला पॉइंट देखो, फिनॉल रिएक्शन में किसके तरह काम करेगा? न्यूक्लियोफाइल की तरह काम करेगा, ऑब्वियस सी बात है। अगर न्यूक्लियोफाइल की तरह काम करेगा तो रिएक्शन में कोई इलेक्ट्रोफाइल भी होगा। तो ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि रीमन टीमन रिएक्शन में इलेक्ट्रोफाइल मेरा कौन है? तो देखो सबसे इंपॉर्टेंट चीज स्टार मार्क कर रहा हूं, देखना। यहाँ पे क्लोरोफॉर्म के साथ जब बेस लेते हैं ना तो बेस का तीन मोल लिया जाता है, ठीक है। तो जब क्लोरोफॉर्म को एक मोल बेस के साथ रिएक्ट करते हैं तो यहाँ पे कंपाउंड बनता है जिसको बोलते हैं CCl2। क्या बोलते हैं? CCl2। और यहाँ पे लोन पेयर भी होता है और इसका जो नाम होता है इसको बोला जाता है डाई क्लोरोकार्बीन। क्या बोला जाता है? आ रहा है ना इतना कैमरा में चेक करो, हाँ बिल्कुल आ रहा है, ठीक है। इसको क्या बोला जाता है? डाइक्लोरोकार्बीन बोला जाता है और ये काम करता है इलेक्ट्रोफाइल की तरह in the Reimer Tiemann reaction, ठीक है। फिर आप बोलोगे सर यार कार्बन पे तो यार लोन पेयर है और जिसपे लोन पेयर होता है वो तो डोनेट करता है, तो डोनेट करने वाला इलेक्ट्रोफाइल कैसे बना? ध्यान से देखो, स्ट्रक्चर से पता चलेगा। CCl2 का स्ट्रक्चर कुछ ऐसा होता है, यहाँ पे लोन पेयर है, लोन पेयर है मतलब डोनेट करेगा, ऐसा श्योर शॉट नहीं होता है। जिसका ऑक्टेट कंप्लीट होता है ना यार, उसका लोन पेयर डोनेट करता है। तुम यहाँ नोटिस करो, यहाँ पे कितना इलेक्ट्रॉन होता है? दो, यहाँ भी कितना? दो, दो दो चार दो छह, चाहिए कितना होता है? आठ इलेक्ट्रॉन, तो ऑक्टेट कंप्लीट नहीं है। दैट्स वाई डाइक्लोरोकार्बिन क्या करे, सॉरी डाइक्लोरोकार्बिन क्या करेगा? इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करेगा। That's why it is act as a electrophile, ठीक है। तो चौथा पॉइंट क्या बताया कि रीमन टीमन रिएक्शन में इलेक्ट्रोफाइल की तरह कौन काम करता है? That is dichlorocarbene, ठीक है। ये सारे पॉइंट्स है। अगर एग्जाम में वन मार्क्स का क्वेश्चन आता है तो आपको ऐसे दिखाना है फिनॉल से क्या बना, सैलिसिल्डिहाइड बना, ठीक है। उतार लो फटाफट, चलो क्लियर है। आओ कुछ पॉइंट्स देखते हैं, एग्जाम में तो पॉइंट्स लिखना पड़ता है ना। पहला पॉइंट क्या बताया? It is orthoformylation of phenol, अभी डिस्कस किए ही थे। ऑर्थो ग्रुप पे कौन आता है? फॉर्माइल ग्रुप आता है। अब देखो डेफिनेशन क्या है, on treating phenol with the chloroform, देखो यही है ना, on treating phenol with the chloroform in the presence of sodium hydroxide, देखो वही लिखा होगा, in the presence of sodium hydroxide क्या हुआ, क्या हुआ देखो ध्यान से, अ सीएचओ ग्रुप, कौन सा ग्रुप? सीएचओ, कौन सा ग्रुप आया? A CHO group is introduced at the ortho position of benzene ring, ortho पे आया था, and this reaction is said to be Reimer Tiemann reaction, ठीक है, ये सेकंड पॉइंट हुआ। Third point, in the reaction dichlorocarbene, देखो बहुत बार बोल रहा हूं, in this reaction dichlorocarbene is the electrophile, इसमें इलेक्ट्रोफाइल कौन होता है? डाइक्लोरोकार्बिन होता है। दैट्स माय थ्री पॉइंट जो आपको बिल्कुल दिमाग में होना चाहिए। उतार लो फटाफट से, ठीक है। इसलिए मैं पॉइंट्स बाद में लिखवाता हूँ, ठीक है। कंसेप्ट अपना क्लियर होता है तो पॉइंट्स आप खुद से भी बना के लिख सकते हो। चलो now we are moving a very important part, that is the mechanism of the reaction. Exam में आएगा तो पहले मैकेनिज्म लिखना है, उसके बाद ये तीनों पॉइंट आपको अच्छे से लिखना है, ठीक है। देखो एक चीज मैं बताने वाला हूँ, ये जो मैकेनिज्म है ना, ये दिया हुआ है अपना एनसीईआरटी में, ठीक है, और एग्जाम में आपको डिट्टो कॉपी यही छापना है तभी नंबर मिलेगा, ठीक है। और अगर इस मैकेनिज्म को रटोगे तो बिल्कुल पॉसिबल नहीं है रटना, भूल जाओगे। और अगर आप डायरेक्टली ऐसा समझने का कोशिश करोगे तो समझ भी नहीं पाओगे, क्योंकि बहुत शॉर्ट में दिया हुआ है, बहुत शॉर्ट में दिया हुआ है। तो मैं आपको समझाने वाला हूं, डिटेल मैकेनिज्म बताने वाला हूं, जिसके बाद आपके लिए ये रिएक्शन लिखा हुआ कुछ भी नहीं रहेगा, ठीक है। तो पहले मैं बता रहा हूं मैकेनिज्म, अच्छे से समझो मैकेनिज्म को, उसके बाद हम इसमें आएंगे जो आपको एग्जाम में लिखना है, ठीक है। क्या समझोगे ना मैकेनिज्म? तो स्टार्ट करते हैं। देखो डिटेल मैकेनिज्म के तरफ, कहां है भाई, आ जाओ। देखो डिटेल मैकेनिज्म क्या है, यहां पे मैंने ले लिया बेंजीन, और बेंजीन के ऊपर क्या है, OH, और बेंजीन के ऊपर OH होता है तो इसको हम लोग बोलते हैं फिनॉल। क्या बोलते हैं? फिनॉल। एक बात मैं आपको और बता देता हूं, फिनॉल का एक और नाम होता है जिसको बोला जाता है कार्बोलिक एसिड। मतलब फिनॉल किसके तरह काम करता है? एसिड के तरह काम करता है, ठीक है। अब मैंने क्या किया, फिनॉल को पास कर दिया किसके साथ, बेस के साथ पास किया, that is NaOH। अब एसिड प्लस बेस क्या होता है, सॉल्ट प्लस वाटर। Na पे होता है प्लस, क्योंकि बेस का काम क्या होता है, OH माइनस देना, और एसिड का काम क्या होता है, H plus देना। तो यहां से देखो H जाएगा, यहां से OH जाएगा, तो वाटर निकलेगा, और यहां पे मेरे पास क्या बन जाएगा, O पे माइनस, और यहां पे कौन लग जाएगा, Na plus, ठीक है। और इस कंपाउंड को पता है क्या बोलते हैं, इसको बोला जाता है सोडियम फिनॉक्साइड। क्या बोला जाता है? सोडियम फिनॉक्साइड बोला जाता है, ठीक है। ऊपर सोडियम, फिनाइल प्लस ऑक्साइड क्या बन गया, सोडियम फिनॉक्साइड। एक पॉइंट क्लियर है। अब देखो सोचना पड़ता है मैकेनिज्म में, आने वाला ग्रुप कहां आने वाला है, ऑर्थो पे। तो नेगेटिव चार्ज भी कहां होना चाहिए, ऑर्थो पे, क्योंकि नेगेटिव जहां से डोनेट करेगा वहीं से ना इलेक्ट्रोफाइल आएगा। तो मैंने यहाँ पे किया रेजोनेंस से, मैंने क्या किया होता है रेजोनेंस से क्या होगा, देखो ये डबल बॉन्ड जाएगा ऊपर, ठीक है, तो डबल बॉन्ड आ गया, और ओ पे माइनस था वो कहां आ जाएगा, नीचे, मतलब जहां से डबल बॉन्ड गया वहीं पे माइनस आया, और जैसे एक बॉन्ड बना तो Na का ग्रुप रिलीज हो गया होगा, मतलब सॉल्यूशन में Na घूम रहा होगा, ठीक है, ऐसा मान के चलो, ठीक है। अब जैसे यहाँ पे माइनस आया, it can act as a nucleophile, carbon पे माइनस आ गया, अब ये न्यूक्लियोफाइल बन सकता है, अटैक कर सकता है। और एक बात, कार्बन पे minus charge is highly reactive, Grignard में भी बताया था, यही तो हुआ था, वहां भी तो कार्बन पे माइनस आया था। कार्बन पे माइनस ये ढूंढ रहा है कि किसको इलेक्ट्रॉन दे, तो सॉल्यूशन में पहले से प्रेजेंट है कौन, CCl2। आप बोलोगे सर पहले से वाई प्रेजेंट, अरे क्लोरोफॉर्म था ना, बेस का तीन मोल लिए थे ना, तो पहले से रिएक्ट करके ये बन चुका है मेरे पास क्या, डाइक्लोरोकार्बीन, जो किसके तरह काम करता है, इलेक्ट्रोफाइल, ई प्लस का मतलब इलेक्ट्रोफाइल। तो कार्बन ने तुरंत अपना इलेक्ट्रॉन किसको दिया, कार्बन को। तो कार्बन ने अपने भाई को किसको दिया इलेक्ट्रॉन, कार्बन को। तो देखो क्या हुआ, देखो भारी ब्लंडर हो गया। अब मैं आपको दिखाता हूं क्या हुआ, ठीक है, देखना थोड़ा सा, ये स्टेप होना इतना आसान नहीं था। क्यों आसान नहीं था? This is the slowest step of the reaction, मतलब सबसे टफ स्टेप है, सबसे टफ स्टेप है। वाई? पहले जो कंपाउंड था ये कंपाउंड था एरोमेटिक। एरोमेटिक का मतलब क्या होता है? जो साइक्लिक होता है, जिसमें कंप्लीट रेजोनेंस होता है और जिसमें सिक्स इलेक्ट्रॉन्स होता है। देखो यहाँ पे है ना वन टू थ्री फोर, और कार्बन पे जब जब होता है माइनस चार्ज उसका मतलब ही होता है दो इलेक्ट्रॉन, तो टू टू फोर टू सिक्स। पर यहाँ पे अब कितना इलेक्ट्रॉन है? टू टू फोर, मतलब पहले कंपाउंड एरोमेटिक था, पहले कंपाउंड स्टेबल था, अब वो क्या हो गया? अनस्टेबल। तुमने स्टेबल से बना दिया अनस्टेबल, ड्रास्टिक रिएक्शन हो जाएगा, आपको वापस से कंपाउंड को एरोमेटिक बनाना पड़ेगा। Anyhow you have to make it possible. देखो कैसे होगा, कोई छुप के बैठा है यहाँ पे, कौन? एच वाई, कार्बन चार बॉन्ड बनाता है तो कौन बैठा है? एच। और इंडक्टिव इफेक्ट से कहीं ना कहीं यहाँ पे होगा डेल्टा प्लस, यहाँ पे क्या होगा? डेल्टा माइनस, कार्बन इलेक्ट्रॉन खींच रहा होगा। तो ये कार्बन ने किसको लालच दिया? हाइड्रोजन को लालच दिया, एक काम करो तुम मेरे पास आओ। अब हाइड्रोजन तो हाइड्रोजन है यार, किसी के बातों में आ जाता है। तो कार्बन ने किसको अपने तरफ अट्रैक्ट किया? हाइड्रोजन को। तो देखो क्या बना भाई, यहाँ पे एक स्टेप मैं आपको एड ऑन करके दिखा रहा हूं, ऐसा होता नहीं है, समझने के लिए मैं बता सकता हूं ऐसा। देखो जैसे ये गया, ये बॉन्ड टूटा, ये बॉन्ड टूटा, डायरेक्टली बनाऊंगा, डायरेक्टली। यहाँ पे देखो कहीं ना कहीं डेल्टा माइनस है, यहाँ पे भी कहीं ना कहीं क्या है? डेल्टा प्लस, कार्बन ऑक्सीजन। तो जैसे ही ये बॉन्ड टूटा, यहाँ पे क्या था? डेल्टा माइनस, यहाँ पे क्या था? डेल्टा माइनस, डेल्टा प्लस। एक नया बॉन्ड बनाने के लिए, पुराना टूटा ना यार, देखो कार्बन ने किसको लेके गया? एच को लेके गया, तो एक पुराना बॉन्ड टूटा तो एक नया बॉन्ड बनाएगा ना कार्बन। क्यों? क्योंकि उसको चार बॉन्ड कंप्लीट करना है। तो जैसे ही ये बॉन्ड टूटा, यहाँ पे माइनस आया, माइनस प्लस में ऑटोमेटिकली क्या बनेगा? बॉन्ड बनेगा। तो यहाँ देखो ऑलरेडी एक बॉन्ड बना, एक बॉन्ड बना तो फिर से एक बॉन्ड क्या हुआ? टूटा, और यहाँ पे कौन आ गया? C H C L two, O पे माइनस, एन ए घूम रहा था सॉल्यूशन में, तो यहाँ पे कौन आके चिपक जाएगा? एन ए प्लस। ये जो स्टेप बना, this is the first step of NCERT, जिसको उन्होंने क्या लिख रखा है? इंटरमीडिएट लिख रखा है। अभी मैं दिखाऊंगा, फिर से एक बार बता देता हूं। कार्बन किसको लेके गया? एच को एक बना, कार्बन किसको लेके गया? एच को एक बॉन्ड बना, तो एक बॉन्ड यहाँ पे ऑपोजिट से बातें बनेगा। कार्बन एच में बॉन्ड बना तो एक बॉन्ड यहाँ पे बनेगा, और एक बॉन्ड बना तो फिर से एक बॉन्ड टूटेगा, और यहाँ पे क्या आ गया? ओ पे माइनस। ठीक है, अब देखो एनसीईआरटी वाला क्या बोला है, कहाँ गया एनसीईआरटी का mechanism? This is the mechanism of the NCERT. देखो यही हमने बनाया ना, C H C L two O minus N A plus. तो बाकी जितना मैंने स्टेप बताया वो कहीं एनसीईआरटी नहीं दिया है, आप डायरेक्टली यहाँ पे इसको नहीं समझ सकते थे, ठीक है, इसलिए मैंने आपको डिटेल मैकेनिज्म इतना बताया, ठीक है। अब देखो भाई फटाफट से आगे बढ़ते हैं हम लोग। ओके, अब क्या होने वाला है, अब मैंने इसको पास किया N A O H, दो मोल लेते हैं वैसे एन ए ओ एच का। वाई एन ए पे क्या होता है प्लस, ओ एच पे क्या होता है माइनस। यहाँ पे देखो क्या होगा, डेल्टा माइनस, यहाँ पे डेल्टा प्लस, यहाँ डेल्टा माइनस, यहाँ पे डेल्टा प्लस। तो एन ए किसको लेके जाएगा, सी एल को। दूसरा मोल एन ए किसको लेके जाएगा, सी एल को। तो प्लस पे कौन आएगा, माइनस, प्लस पे कौन आएगा, माइनस। तो क्या बना देखो, ये मेरा बन गया बेंजीन, ओ पे माइनस, एन ए पे प्लस, और यहाँ पे कौन है, सी एच, एक नीचे ओ एच और एक ऊपर ओ एच, ठीक है। अब देखो कंसेप्ट, ये सब पता होना चाहिए मैकेनिज्म के लिए। एक कार्बन पे एक से ज्यादा OH ग्रुप कभी भी स्टेबल नहीं होता है, उस केस में वहां से क्या निकलता है, वाटर, कभी स्टेबल नहीं होगा। तो यहाँ से हम लोग वाटर को निकाल देंगे सी एच ओ, तो देखो क्या बन गया, सी एच ओ बन गया। वाटर निकाल देंगे तो क्या बन गया, सी एच ओ। ऑब्वियस सी बात, एक बॉन्ड टूटता है तो ऑटोमेटिकली एक बॉन्ड यहाँ पे बनता है, उतना दिखाते नहीं है हम। तो यहाँ पे देखो क्या बन गया, ये है मेरा बेंजीन, ये है मेरा बेंजीन, और यहाँ पे आ गया ओ पे माइनस, एन ए प्लस, और यहाँ पे क्या आ चुका है, सी एच ओ आ चुका है ना। अब देखो फाइनल स्टेप में क्या होने वाला है, इसको हम पास कर देंगे H plus से, एसिडिफाई कर दिया तो O minus को मिल जाएगा H, तो यहाँ पे मेरा आ गया OH और यहाँ पे आ गया C H O. That is the complete reaction जो आपको मुझे दिखाना था, ठीक है। अब मैं थोड़ा रिलेट करता हूँ एनसीईआरटी से इसको, ध्यान देना। यहाँ तक पहुंच गए थे, फिर उन्होंने एक स्टेप को कट किया, यहाँ पे ले आया सी एच ओ। देखो हमारा कहाँ है सी एच ओ, यहाँ पे देखो ये हमारा सेकेंड स्टेप है, ठीक है। यहाँ पे क्या हुआ था, सी एल सी एल हटा, ओ एच ओ एच आया, एक कार्बन पे दो ओ एच ग्रुप स्टेबल नहीं है तो क्या आ गया सी एच ओ। और उसके बाद यहाँ पे थर्ड स्टेप में क्या किया गया, H plus, हमने भी यहाँ पे क्या किया, H plus से पास किया, तो ये हमारा रिएक्शन आया, ठीक है। This is the complete mechanism. घर में आप अगर खुद से करोगे ना, एक एक स्टेप करके अगर करोगे ना, तो ऑटोमेटिकली दिखने लगेगा, अरे इसके बाद क्या होगा, इसके बाद क्या होगा। बस एक ही स्टेप याद रखना है, कार्बन किसको लेके जाता है, H। एक बॉन्ड टूटेगा तो यहाँ पे नया बॉन्ड बनेगा, फिर एक बॉन्ड बनेगा तो फिर एक बॉन्ड टूटेगा। That is the complete mechanism, ठीक है। और ये वही एनसीईआरटी वाला है, आपको एग्जाम में यही लिखना है और उसके बाद ये तीन पॉइंट्स को अच्छे से लिखना है, तब जाके आपको कंप्लीट नंबर मिल जाएगा, ठीक है। That is all about the Reimer Tiemann reaction. मिलते हैं नए रिएक्शन के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।